2005 में same day report उनकी सरकार थी, same day report आया था और 10 सांसदों को same day इन्होंने निकाला था मैंने को 2 घंटे में report पड़ी है, पता नहीं इतने सब विद्वान यहां बेठे हैं कैसे 2 घंटे में वो report नहीं पड़ पाए 47 ताइम्स डुबाई से इनका अकाउंट लॉग इन हुआ है, यह भी हार report में, 6 बार UK, US, नेपाल यहां से अकाउंट लॉग इन होके questions अपलोड किये गए हैं एक ही दिन में उनका अकाउंट लॉग इन होता है दिल्ली में, दुबाई में, बैंगलोर में और US में एक खटना के कारण पूरे दुनिया भर में हमारे सांसदों की चवी खराब हो रही है हमारे विरोधी पार्टी के साथियों ने कहा कि एक ही दिन में report लाए, एक ही दिन में आप चर्चा लाए तो उन्हें में याद करवा दू, 2005 में, सेम डे report उनकी सरकार थी, सेम डे report आया था और 10 सांसदों को सेम डे इन्होंने निकाला था तो जो हमें सवाल पूछ रहे हैं, उन्होंने यही 2005 में किया था अभी सर ये पहली बार उस समय सवीदान की दारह 105 नहीं थी सर यहां देश में ये कोई पहली बार ऐसे इंसिडेंट नहीं हुआ 1951-52 में श्री मुदगल जी जो उस समय मानिया सांसद थे, उन्हें पैसे लेने के आरोप में संसर ने निकाला था और ये आज जो इंसिडेंट हो रहा है इससे पहले 13 सांसदों को इसी तरह निकाला गया है लेकिन आज का ये जो मानिया सांसद महुआ मोहतरा जी का जो प्रकरण है ये और पिछले प्रकरणों में जमीन आसमान का फरक है इसमें कंपनी एक्जिस्ट करती है इसमें बिजनसमैन एक्जिस्ट करते है और मिस्टर हीरा नंदानी जिनका नाम रिपोर्ट में आया हुआ है मैंने तो दो घंटे में रिपोर्ट पड़ी है पता नहीं इतने सब विद्वान यहां बैठे है कैसे दो घंटे में वो रिपोर्ट नहीं पढ़ पाए मैंने पूरा रिपोर्ट दो घंटे में पढ़ा और उसमें मिस्टर हीरा नंदानी जो बिजनेसमैन है जिनकी कमपनी का इंट्रेस्ट है और जो प्रमो कुरूप से पाच सेक्टर में उनका इंट्रेस्ट है टेलिकॉम, शिपिंग, रियल इस्टेट, पेट्रोलियम और पाइ इस 61 questions में से 50 प्रशन उनके इनी पाच सेक्टर में इनी मिस्टर हीरा नंदानी से संबंदित विशयों में पूछे गए है और इतना ही नहीं तो 47 ताइम्स डुबाई से इनका अकाउंट लॉग-इन हुआ है ये भी रिपोर्ट में चे बार UK, US, नेपाल यहां से लॉग-इन होके questions अप्लोड किये गए हैं और ये चीज़ खुद मानिया सांसद महोदया ने ethics committee के सामने ये accept किया है कि उनका ID और password ये उन्होंने खुद Mr. हीरा नंदानी को और उनके company के logo को दिया था तो यहां जो natural justice की बात कर रहे हैं उन्हें में याद करवादू के ethics committee के सामने मानिया सांसर महोदया को पूरा मौका मिला उनकी बात रखने का मौका मिला और Mr. हीरा नंदानी जो इस company के प्रमुक है और जिनके पास से gifts और पैसे लेने के जो आरोप यहां पे थे उसमें Mr. हीरा नंदानी ने खुद एसी डेविट करकर ethics committee को दिया है और वो जो एफिडेविट उन्होंने किया है वो Indian embassy के deputy councilate general जो दुबाई में है उनके सामने शपत लेकर उन्होंने ये एफिडेविट किया हुआ है इसी के साथ मैं अपका और पूरे सदन का ध्यान आकर्शित करना चाहूंगी कि यहां बार बार जो बात हो रही है कि natural justice की fundamental principle of natural justice की तो मैं यहां बताना चाहूंगी कि अध्यक्षमोद है जब हम लोग सांसत बनते हैं सांसत बनने के बाद हम सबको members portal पर एक rules के तहट ID और password देने का एक form मिलता है हम सभी सांसत चाहे वो लोग सबा के हो या राजय सबा के वो form पे sign करते हैं और उसमें rules में लिखा हुआ है कि हम हमारा ID और password किसी को share नहीं कर सकते ये rules में लिखा है हर संसत सदस्य उस पे sign करता है हम सबने sign किया हुआ है और यहां पर जो मानिया संसत महोदया है उन्होंने तो खुद ये मानिया किया है कि उन्होंने ID password दिया ये पहली बात दूसरा एक ही दिन में उनका account login होता है दिल्ली में दुबई में बैंगलोर में और US में चार अलग-अलग शेरों से यहां पर उनका account login हो रहा है तो यहां natural justice की बात कर रहे हैं आप खुद rules तोड रहे हैं आप मानिया संसत है आपने खुद एक form sign करके जो चीज आपको confidential रखनी है वो आप खुद चार अलग-अलग लोगों को शेर कर रहे हैं तो यह यहा परियादा का सवाल है हम parliamentary procedures को यहां respect करना है हमारा काम है जब यहां पर यह कह रहे है कि जो भी चर्चा हम यहां कर रहे है या उनकी तरफ से जो कह रहे है मुझे यह कहते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि इस एक घटना के कारण पूरे दुनिया भर में हमारे सांसदों की चवी खराब हो रही है इससे एक message यह जा रहा है कि सांसद अपने सवाल खुद नहीं पूछते कोई और उनको पूछने लगाता है उनकी चिट्टी खुद नहीं लिखते कोई और उनको चिट्टिया लिखके देता है अपने बाशन खुद नहीं लिखते कोई और उनको लि चाहूंगी कि माननिया सांसद के इस अनएथिकल कंड़क्ट के कारण आज सभी सांसदों की चवी ये देश भर में खराब हुई है केवल देश भर में इने दुनिया भर में यहां खराब हुई है अभी यहां पे कोई द्रौपदी का चीरहरण की बात कर रहा है अलग-अलग लोग का नाम लिया जा रहा है हम सब यहां सांसद है फीमेल मेल इस प्रकेर देख्ट हम लोग हमारे संसदियर शेत्र का प्रतिनिद्व करते हैं एक जिम्मेदार व्यक्ति के नाते हम यहां आके बैठते हैं हम यहां जब आते हैं तो हम Constitution की ओथ लेते हैं कि हम यह Parliament की मरिया दाके यहां लेका सवाल पूछेंगे और हमें संसदियोगे के लोगों का प्रतिनिधी के नाते यहां आके बैठते ना कोई प्राइवेट एंटिती का कोई रिप्रेजेंट या अेजंट बनके तो मुझे यहां आपके माध्याम से यहां पर। मैं आप सब्सक्राइब ने बात हो रही है जिन पर आरोप लगे है उन्हें भी वहां पर कमिटी ने पूछा और जो यहां पर बार-बार अपमान की बात वो लो करते हैं तो मैं यहां बोलना चाहूंगी कि मैंने जब मैं पूरा रिपोर्ट पढ़ रही थी तो रिपोर्ट में मानिया सांसर मोहदया से जो एफिडेविट प्राप्थ हुआ है वो एफिडेविट के कंटेंट से रिलेटेड ही सवाल उनसे पूछे गए उन्हें कोई व्यक्तिगत सवाल नहीं पूछा गया जिन से उनको ये लगे कि हमारा यहां पे चीरहरन हो रहा है तो मैं आपको यहां पे विनमरता से अनुरोद करूंगी कि कमिटी ने यहां पे जो प्रस्ताव रखा है उसमें कुछ उन्होंने महत्वपूर्ण विशय जो यहां प्रस्तावों को स्वीकार किया जाए और हमें ये देश्ट के और पूरी दुनिया को हमें ये मैसेज देना है हमको ये उनको बताना है कि यदि इस संसत का कोई सदस्या अने थिकल कंड़क्ट करता है रूल्स और प्रोसीजर्स के बाहर काम करता है तो ये सदन वो सदस्य को सदस्यता से बाहर निकालने का काम भी ये सदन कर सकता है और नोबड़ी इस अबाव दी लाओ अव दी लैंड